हेलो फ्रेंड्स, नई सोच नई दिशा में आपके एक बार फिर से स्वागत है। तो हम डिस्कस कर रहे हैं स्टेनोटाइपिस्ट का एग्ज़ाम हुआ था, पोस्ट कोड था आपका 548। ये एग्ज़ाम करवाया गया था 11 अक्टूबर 2017 को ये करवाया गया था। एक पार्ट पिछली वीडियो में करवा चुका हूँ, आज है इसका gk part-2। तो जो चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ, तो हमारे साथ वीडियो अंत तक बने रहें। पहला क्वेश्चन है, अमृत का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? 91, तो सुधा। आत्मा का पर्यायवाची नहीं है। 92, तो आत्मा का जो पर्यायवाची शब्द नहीं है वो आपका प्रकटन। डी ऑप्शन इज राइट। तुष का विलोम क्या होगा? 93, तो 93 का राइट आंसर हो जाएगा महान। नेक्स्ट है, न्यूनाधिक में कौन सा समास है? 94, तो आपका द्वंद्व। ए ऑप्शन इज राइट। लड़का की भाववाचक संज्ञा क्या होगी? 95, तो ये होगी आपकी लड़कपन। डी ऑप्शन इज राइट। मक्की का तत्सम क्या होगा? 96, तो ये होगा आपका मक्षिका। डी ऑप्शन इज राइट। तो कोई भी पर्सन वीडियो को शेयर नहीं कर रहा, एक बार वीडियो को शेयर जरूर कर लें। कृदंत का संधि विच्छेद क्या होगा? 97, तो कृत जमा अंत। डी ऑप्शन इज राइट। समुद्र की आग के लिए एक शब्द क्या होगा? 98, तो बड़वानल। डी ऑप्शन इज राइट। करवट लेना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? 99, अनुकरण करना, दिखावटी काम करना, कुछ उत्तर न देना, ध्यान न देना। तो 98 का जो राइट आंसर हो जाएगा ध्यान न देना, करवट लेना मुहावरे का अर्थ होगा। विधवा का पुल्लिंग क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा विदुर। बी ऑप्शन इज राइट। कौन सी धातु महत्तम रूप से शुद्ध स्वरूप में प्रयुक्त होती है? चांदी, लोहा, तांबा, एल्यूमिनियम। तो aluminium. डी ऑप्शन इज राइट। तो जितने भी अभी तक हमीरपुर बोर्ड की तरफ से एग्जाम हो चुके हैं उनकी आपको 109 वीडियो करवा चुका हूँ। अगर किसी भी पर्सन ने वो नहीं देखी है तो आप प्ले लिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। आने वाले जितने भी हिमाचल की तरफ से एग्जाम होंगे उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। लेड स्टोरेज बैटरियों में प्रयुक्त एसिड है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा sulphuric acid. D option is right.
विद्युत बल्बों में उनकी क्षमता बढ़ाने के लिए कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो 103 का राइट आंसर हो जाएगा argon. B option is right. Monazite का एक स्रोत है, यूरेनियम का, थोरियम का, कैल्शियम का, फास्फोरस का। तो 104 का राइट आंसर हो जाएगा थोरियम का। बी ऑप्शन इज राइट. समुद्र जल से पृथक किए जाने वाली धातु कौन सी है? तो वो आपकी magnesium. D option is right. Rayon को ये भी कहा जाता है 106, तो कृत्रिम रेशम। सी ऑप्शन इज राइट. प्रकाश संश्लेषण की दर मात्रा न्यूनतम होती है लाल प्रकाश में, नीले प्रकाश में, हरे प्रकाश में, पीले प्रकाश में। तो 107 का जो राइट आंसर हो जाएगा हरे प्रकाश में। जल प्रस्फुटन वाटर ब्लूम का सामान्य कारण क्या है? 108, तो वो आपका नील हरित शैवाल। पित्तरस का निर्माण होता है, तो पित्तरस का निर्माण कहाँ किया जाता है? यकृत के द्वारा। सी ऑप्शन इज राइट. रक्त में ग्लूकोज स्तर का नियंत्रण होता है, तो 110 का जो राइट आंसर हो जाएगा इंसुलिन द्वारा। सीबीआई की स्थापना इस वर्ष हुई थी 1962, 1963, 1964, 1965। तो इसकी जो स्थापना हुई थी 1963 में सीबीआई की। नेक्स्ट है, नई अखिल भारतीय सेवा का सृजन किया जा सकता है संविधान में संशोधन करके, कार्यपालन आदेश द्वारा, संविधान के अनुच्छेद 312 के अंतर्गत प्रस्ताव द्वारा, संविध कानून द्वारा। तो ये किया जाता है संविधि कानून द्वारा। निम्न में से कौन सी अर्ध न्यायिक प्राधिकार है? तो वो आपका प्रशासनिक न्यायाधिकरण। डी ऑप्शन इज राइट. निम्न में से कौन सी मद भारतीय संविधान की समवर्ती सूची में आती है? तो ये आती है श्रमिक संघ। बी ऑप्शन इज राइट. निम्न में से कौन लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे? M A Ayyangar, G B Mavalankar, Hukam Singh, N Sanjiva Reddy. तो वो थे आपके G B Mavalankar. B option is right. निम्न में से किस प्रधानमंत्री ने अल्पमत सरकार की अगुवाई नहीं की थी?
तो वो थे Morarji Desai. D option is right. Lokayukta अपना विवरण रिपोर्ट प्रस्तुत करते हैं राज्य के मुख्यमंत्री को, राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को, राज्य के राज्यपाल को, राज्य विधानसभा के अध्यक्ष को। तो 117 का जो राइट आंसर हो जाएगा राज्य के राज्यपाल को। राष्ट्रीय योजना में रोलिंग प्लान परियोजना प्रस्तुत करवाया गया था इंदिरा गांधी सरकार द्वारा, राष्ट्रीय मोर्चा सरकार द्वारा, जनता दल सरकार द्वारा, राजीव गांधी सरकार द्वारा। तो ये करवाया गया था जनता दल सरकार के द्वारा राष्ट्रीय योजना रोलिंग प्लान परियोजना प्रस्तुत करवाया गया था। निम्न में से किस महाद्वीप को भारत में अधिकतम आयात करने वाला माना गया है? एशिया, यूरोप, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका। तो 119 का राइट आंसर हो जाएगा Asia. A option is right. Next है, भारत में निम्न में से कौन मुद्रा नोटों तथा एक रुपये तथा निम्न वर्ग कोटि के सिक्कों को जारी करता है? एसबीआई, आरबीआई, भारत सरकार, वित्त मंत्रालय। तो 120 का राइट आंसर हो जाएगा वित्त मंत्रालय। डी ऑप्शन इज राइट. निम्न में से कौन सी नदी का उद्गम स्थान हिमाचल प्रदेश में नहीं है? चिनाब, ब्यास, रावी, सतलुज। तो 134 का राइट आंसर हो जाएगा सतलुज। हिमाचल प्रदेश का एक संघ प्रदेश से एक राज्य में स्थानांतरण कब हुआ था? 1970, 1971, 1972, 1974। तो 135 का राइट आंसर हो जाएगा 1971। B option is right. Manikaran गर्म पानी का झरना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मौजूद है? कुल्लू, मंडी, बिलासपुर, किन्नौर। तो 136 का राइट आंसर हो जाएगा कुल्लू। हिमाचल प्रदेश की संस्कृति तथा परंपराओं के संदर्भ कयांग, बाक्यांग तथा बायंगशु क्या है? नाटक, ड्रामा, हस्तकला, त्योहार, नृत्य। तो आपके नृत्य हैं। D option is right. Masroor शैल्य मंदिर एक अद्वितीय एकशम संरचना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मौजूद है? मंडी, हमीरपुर, बिलासपुर, कांगड़ा। तो 138 का राइट आंसर जाएगा कांगड़ा जिले में स्थित है आपका मसरूर मंदिर। निम्न में से कौन सा पहाड़ी दर्रा हिमाचल प्रदेश में स्थित है? 139। तो 139 का राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं।
चैल क्रिकेट स्टेडियम हिमाचल प्रदेश के किस जिले में अवस्थित है? शिमला, कांगड़ा, मंडी, सोलन। तो 140 का जो राइट आंसर हो जाएगा सोलन जिले में स्थित है आपका चैल क्रिकेट स्टेडियम। क्षेत्रानुसार हिमाचल प्रदेश में से कौन सा हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है? लाहौल स्पीति, शिमला, सिरमौर, चंबा। तो लाहौल स्पीति क्षेत्रानुसार हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है। प्राचीन भारत में चंबा राज्य की गद्दी कौन सी थी? पांगी, चंबा, सलूनी, ब्रह्मपुरा। तो 142 का राइट आंसर हो जाएगा ब्रह्मपुरा। कुल्लू राज्य का आखिरी शासक 1814 से लेकर 1840 ईस्वी तक कौन था? 143, तो वो थे Jeet Singh. C option is right, Jeet Singh Kullu राज्य के आखिरी शासक थे। मंडी शाखा थी कांगड़ा की, कुल्लू की, सुकेत की, बिलासपुर की। तो 144 का राइट आंसर हो जाएगा सुकेत की। C option is right. Nurpur का प्राचीन नाम क्या था? 145, तो वो था आपका Dhameri. A option is right. प्राण सूख जाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? जान बचाना, साहस तोड़ना, जान को जोखिम में डालना, अत्यंत भयभीत हो जाना। तो 163 का राइट आंसर हो जाएगा अत्यंत भयभीत हो जाना। कम खर्च करने वाला के लिए एक शब्द कौन सा होगा? 164, तो ये होगा मितव्ययी। माटी का विलोम क्या होगा? 165, तो कंचन। हथौड़ा का पर्यायवाची शब्द नहीं है। 166, तो 166 का जो राइट आंसर हो जाएगा अनस। मगरमच्छ का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? 167, तो ये होगा गिलगरा। भयभीत में कौन सा समास है? 168, तो वो आपका तत्पुरुष। तो यहाँ से आपकी Hindi, political science, geography, history, HP GK के जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन रहे हैं, यहाँ से आपकी रिवीजन एंड evaluation हो रहा है। आने वाले जितने भी आपके हिमाचल की तरफ से एग्जाम होंगे, तो हमारे साथ डेली वीडियो अपलोड होती है, वीडियो को जरूर देखा करें अगर आपको हिमाचल एग्जाम पास करना है तो। भील का स्त्रीलिंग क्या होगा? भील, भीलन, भीली, भीलनी। तो 169 का जो राइट आंसर हो जाएगा भीलनी। D option is right. स्वेच्छा का संधि विच्छेद क्या होगा? स्वेच्छा 170, तो सबोजमा इच्छा।
तो आज के लिए इतना ही। ये था आपका स्टेनोटाइपिस्ट का जो 11 अक्टूबर 2017 को ये एग्ज़ाम हुआ था, पोस्ट कोड था आपका 548। तो इसमें आपके जितने भी Hindi, political science, geography, economics के क्वेश्चन पूछे गए थे वो इस वीडियो में हमने डिस्कस कर लिए हैं। अगर इससे पहले किसी भी पर्सन ने जितने भी हमीरपुर बोर्ड की तरफ से एग्ज़ाम हो चुके हैं वो वीडियो देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाके उसे देख सकते हैं। वीडियो को जितना हो सके हर फेसबुक, व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर कर दे ताकि जो भी हिमाचल एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उन्हें भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।